Hi everyone, a very good morning to all of you. कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूँ आप सब बहुत ज़्यादा अच्छे होंगे। तैयारी आप लोग एकदम पूरा नेक्स्ट लेवल पर चल ही रहा होगा एकदम। इंग्लिश में अगर आपको भी डर लगता है ना, या फिर आपका अच्छा है और अच्छा करना चाहते हैं, तो this session is going to very very important for all of, क्योंकि वो कैब का जो सेशन रहता है ना, आजकल जिस पैटर्न पे एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है ना, ठीक है, उसी पैटर्न पे यहाँ पे वोकेबलरी का सेशन है। अप्रॉक्स फिफ्टीन टू ट्वेंटी vocab daily का रहता है, जो आपको जरूर देखना चाहिए। तीन चार मिनट का टाइम तो आप आसानी से लगा ही सकते हैं, है ना। और मैं एक बात और कहना चाहूँगा, जो पहली बार देख रहे हैं ना, उनसे रिक्वेस्ट है प्लीज़ चैनल को जरूर सब्सक्राइब इसलिए कर लेना ताकि आपको रोज़ का नोटिफिकेशन मिल जाए। नहीं तो हो सकता है एक दिन आपको वीडियो देखे, एक दिन आपको ना देखे। देखो आजकल ना पढ़ाई एक बिजनेस सा बन गया, ठीक है। ज़्यादा ज़रूरी नहीं है कि हाँ आप किसी एक घंटा का ये सेशन देखो तब आपको दस गो वो कैब मिले। अब तीन चार मिनट में पूरा फिफ्टीन टू ट्वेंटी वो कैब डेली का हो सकता है एकदम, है ना। तो क्या दिक्कत है। चलिए सेशन का शुभारंभ करते हैं आ, एक मोटिवेशनल कोट के साथ। देखो ऑलवेज थिंक पॉजिटिव, इसका बहुत बड़ा असर हमारे डे टू डे लाइफ में पड़ता है। सिंपल सा बात है, देखो कोई भी काम करते हैं ना तो वहाँ पे पॉजिटिविटी जो होता है ना, तो काम हम कर ले जाते हैं ना, ना मतलब हम सक्सेस हो जाते हैं, नहीं तो पता है क्या होता है, मतलब दिन रात करते रहते हैं, मन में एक डर सा बना रहता है, पता नहीं आ, क्या होगा नहीं होगा, मतलब हमेशा, या फिर सामने वाला हमसे अच्छा बहुत ज़्यादा मेहनत करता है, हमसे नहीं हो पाता है, मतलब ये जो करते रहते हैं तो आपका एकदम डे टू डे जो होता है ना, आपका रिस्पॉन्स भी सब काम के प्रति भी कम होना शुरू हो जाता है। चलिए इसी के साथ सबसे पहला जो वर्ड है ना, एक्जुबेरेंट जो है एक एडजेक्टिव है जिसका मतलब होता है फुल ऑफ एनर्जी या फिर एक्साइटमेंट जो रहता है ना, उसके लिए इसका यूज किया जाता है। खास करके जानदार जीवंत भी इसको बोलते हैं शुद्ध हिंदी में, है ना। नेक्स्ट है यहाँ पे स्टीप, ठीक है। स्टीप एक एडजेक्टिव है जिसका मतलब होता है कि राइजिंग और falling quickly at the sharp angle, नहीं होता जल्दी से अगर फेल हो जाता है ना कोई भी चीज़, ठीक है। ये खास करके कब यूज होता है, जब हाइट पे जाते रहता है ना, ठीक है, उसके लिए इसका यूज होता है। जैसे बोलते हैं don't think I can cycle up that hill, it's too steep. मैं नहीं सोचता हूँ कि मैं उस पहाड़ पे ना साइकिल चला सकता हूँ। क्यों पता है? क्योंकि ये बहुत ज़्यादा उतार चढ़ाव वाला है एकदम, है ना, उसके लिए इसका यूज किया जाता है। नेक्स्ट है ग्लूम, बोलते हैं ग्लूम एक नाउन है जिसका मतलब होता है जो सैड के लिए ये निगेटिव मीनिंग देता है इसे, है ना, मतलब feeling of being sad without hope, मतलब कुछ आशा ही नहीं है, लगता है भगवान मेरे साथ ही ऐसे क्यों करते एकदम, है ना। ग्लूम इस तरह से यूज किया जाता है। जैसे बोलते हैं ना, the news brought deep gloom to the village, मतलब ऐसा ये सनसनी वाला जो खबर था ना, ठीक है, गांव में एकदम पूरा सदमा छा गया एकदम, है ना। बोलते हैं ना वल्नरेबिलिटी जो है ना एक नाउन है जिसका मतलब नाजुकपन, मतलब मैंने नाजुक नाजुक सी हाथ एकदम, है ना, मतलब भाई वहाँ पे क्या बोलते हैं उसको, मतलब एनर्जी का कमी है, सिंपल सा बात है, नाजुकपन एकदम पूरा बहुत ज़्यादा सॉफ्ट कोमल एकदम लड़की लोग का जो होता है ना। बिनाइन जो है ना एक एडजेक्टिव है जिसका मतलब होता है एकदम काइंड, जेंटल जो रहता है ना, मतलब एकदम शांत स्वभाव का एकदम, है ना, उसी को जो जिससे कुछ ज़्यादा खतरा ही नहीं रहता है, उसके लिए भी इसका यूज किया जाता है। स्ट्रीक जो है ना एक नाउन है जिसका मतलब होता है अ थिन लाइन और मार्क किसी का रहता है ना किसी चीज़ के लिए एकदम पूरा, है ना, खासकर पतली रेखा के लिए भी बोल सकते हैं। जैसे बोलते हैं the cat had blown fur with streak with of white in it, इस तरह से सेंटेंस भी इसका हम यूज कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे कुछ कुछ और है, शिपमेंट जो है ना एक नाउन है जिसका मतलब होता है कि अगर the act of sending goods somewhere, मतलब अगर किसी जगह पे ना अगर हम गुड्स सेंड करते हैं ना, ठीक है, उसको शिपमेंट कहा जाता है, है ना। और रेनिंग जो एक फ्रेजल वर्ब है जिसका मतलब होता है किसी चीज़ को अगर अपने कंट्रोल में कर लेते हैं, लिमिट में कर लेते हैं ना, रेनिंग कहा जाता है। एट एनी कॉस्ट बोलते हैं, at any cost I will do it, किसी भी कीमत पे मैं इसके, मैं इसे करूँगा ही करूँगा, मतलब no matter what danger difficulty I मतलब पता ही नहीं चलता है। अच्छा, मतलब बहुत सारे बच्चे जो होते हैं ना आजकल, मतलब लाइफ में अपनी मतलब परेशानी से ही एकदम पूरा परेशान रहते हैं, एकदम सोच सोच के परेशान रहते हैं। लेकिन कुछ ऐसा भी रहता है बंदा, at any cost I will show you my talent, किसी भी कीमत पे मैं आपको अपना टैलेंट जो है ना वो दिखा करके रहूँगा, है ना। मतलब एक अलग तरह का फीलिंग आता है ये, या हमेशा ये यूज भी आता है, है ना। स्टिक हो गया। और नेक्स्ट यहाँ पे जैसे ड्रैगन एक फ्रेजल वर्ब है जिसका मतलब होता है कोई भी चीज़ लंबे समय तक कंटिन्यू रहता है ना, ठीक है, उसको ड्रैगन बोलते हैं। जैसे आप ऐसे भी करते हैं, ड्रैग मतलब क्या होता है, घसीटना ना, तो घसीटते एकदम लेते जा रहे हैं एकदम पूरा, है ना, तो इससे भी आप रिलेट कर सकते हैं। कन्फ्लिक्ट एक नाउन है जिसका मतलब होता है कि अगर दो ग्रुप है, जैसे हमेशा तो हम ए और सी लेते हैं, ठीक है, और सी के बीच में क्या है, छत्तीस का आंकड़ा, छत्तीस का आंकड़ा समझते हैं, हिंदी में जो छत्तीस होता है ना ऐसे होता है, मतलब एक इधर देख रहा है तो दूसरा इधर देख रहा है, मतलब दोनों के बीच इतना ज़्यादा झगड़ा है, डिसएग्रीमेंट है, उसको कॉन्फ्लिक्ट कहा जाता है। नेक्स्ट यहाँ पे इंटरसेप्ट जो है ना एक वर्ब है जिसका मतलब होता है to stop और catch somebody something moving from one place to another, है ना। मतलब खास करके अब अंतरोधन करना भी इसको बोलते हैं, मतलब इसको रोक देना, मतलब या एक जगह से दूसरी जगह जाने में ना उसको रोक देना, एकदम सिंपल सा बात है ना, उसको कहा जाता है, है ना। जब बोलते हैं detective intercept him at the airport, है ना, मतलब जो डिटेक्टिव वाला था ना, मतलब उसको एयरपोर्ट पे नहीं होता है, रोक दिया एकदम, जाने ही नहीं दिया एकदम। और सर्वेलियंस खास करके कहाँ लिखा रहता है पता है, आ, कैसे लिखा रहता है, जैसे कैमरा खास करके जो रहता है ना, कैमरा वगैरह के लिए इसका यूज किया जाता है। अंडर सर्वेलियंस करके नहीं लिखा जाता है, you are under surveillance, चाहे the room is under surveillance, मतलब पूरा एकदम निगरानी में एकदम, है ना। उसके लिए मतलब careful watching of somebody who may have done something wrong, है ना। अपराधियों के लिए खास करके इसका निगरानी किससे किया जाता है, चोर चपार से ही, है ना, चपार <laughs> जैसे बोलते हैं the building protected surveillance cameras, एकदम मतलब पूरा एकदम निगरानी किया गया था कि कोई कांड न हो जाए। कोलाइड जो है ना एक वर्ब है जिसका मतलब है टकराव होना, है ना, टकराव होता है ना एकदम, खास करके जो गतिमान चीज़ होता है ना उससे एकदम, जैसे बोलते हैं ना गतिमान होता है गति में आकर, जैसे he ran along the corridor में ऐसे वो दौड़ा ना And collided with her his teacher, अपने टीचर से ना टकरा गया एकदम पूरा, है ना, उसको कोलाइड कहा जाता है। स्क्रैम्बल जो है ना एक वर्ब है जिसका मतलब होता है जल्दी जल्दी कहीं जाते हैं ना एकदम पूरा, उसी को चाहे फिर किसी किसी पर चढ़ जाते हैं, मतलब किसी चीज़ पे क्या, जहाँ जैसे सीढ़ी छत पे चले जाते हैं, पेड़ पे चढ़ जाते हैं, है ना, उसको स्क्रैम्बल कहा जाता है। जैसे बोलते हैं स्क्रैम्बल टू हिज फीट, मतलब ज-, इतना जल्दी जल्दी भागा ना ग्राउंड पे कि क्या बताएं, एकदम बता ही नहीं सकते हैं। तो ये रहा छोटा सा सेशन, कैसा लगा आप लोग कमेंट में जरूर लिख के बताएं। और जो पहली बार देख रहे हैं उनसे रिक्वेस्ट है प्लीज़ चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले। Bye bye, take care, I think have a nice day.